संतोस रेन्यू को आप जेल डाली कोई दिक्कत नहीं है लेकिन उससे पहले आपको राजीव परताप रूडी को जेल में डाला चाहिए अगर राजीव परताप रूडी को आप जेल में डाल कर संतोस रेन्यू यादो को जेल में डालते तो हो सकता था जो इंसान बोलता है सेल में बोन किया जा सकता है कुटा सियार को जानते हैं आप कहीं भी हट खड़ी लगा कर बने एक खुटा में लागा कर बांद दीजिए तो कुटा वहां पर रह जाएगा लेकिन सेर को आपको पिजड़ा के अंदर बंद करना पड़ेगा क्योंकि सेर गरीब का मसिया था संतोस् समाज के लिए अगर एक बात निकल गया तो यह कोई बड़ी बात नहीं है जी दोस्तों नमस्कार में हुश्वास देखिए बित्ते कुछ तिनों पहले छप्रा सारण में भोटिंग होता है मतदान के दिन ही राजपूर समाज और यादो समाज के बीच लड़ाई जिसमें राजपूर समाज के कुछ लोग यादो समाज फूपर इस परकार प्रहार करते हैं कि चार लोगों को गोली लग जाती है जिसमें मौके पर ही चंदन यादो की मौत हो जाती है मौत के बाद संतोस रेनो यादो घर पहुँचते हैं सोसल मीडिया पर ब्यान भी देत तो हैं किया कुछ बोलेंगे संतो स्रैनु यादो जो यादो समाज के उपर जो भी पत्य आती थी बोलते थे खुल के उनको चले विवह में डाल दिया गया है सारे नुव्याबatri amus वो नसान कोई भी जाती सी आता हो कोई भी समास सी अता हो सन्तो श्रीणु यादो को ये माने नहीं रखता भस आप गरीब हैं आपको कोई अमीर इंसान दबा रहा हैं तो अ Quiisyają पर आपना पर जान को собой् Broad का बात जान लीजिए संतोस्रेन्य यादो अपने समाज के लिए अपने समाज से इतना प्यार करते हैं उनके समाज पर कोई अंगरी उठाता है न तो कुछ भी बोल देते हैं उनको समझ में नहीं आता है चिदी सी बात समझे यही हुँ अच्छाप्रा में का होता है एक चंदन यादो को गोली मार कर हत्या कर दी जाती है उसके बाद राजीव परताप रोडी आते हैं लाइब आकर जानते हैं का बोलता है सेल्फ डिफेंस में गोलिया चलती है और चलती रहेगी तो मैं पुछना चाहता हूं बिहार पुलिस से और सारंग पुलिस से का महद है आपको नहीं लगता है यह राजीव परताप रोडी जिसी साहब से बोले हैं मीडिया में आकर उस बातों से पब्लीक में का संदेश जात है आपको आपस में लड़ेगी पब्लीक आपस में जूझेगी एक दुसरे तुरह से गोली बंदूग चल सकती है यहां पर कुछ भी हो सकता है इस बात आपको शिर्फ संतोस्रेनु यादों दिख रहे हैं काहिकी जानते हैं संतोस्रेनु यादों गरीब का बेटा है बढ़ने वाली बात है बीजीपे वाले लोग अस्तियाचार कर रहे हैं उनको क्यों नहीं गिरफतार किया गया शब्सक्राइब पुलिस का हम आपसे निमेधन करना चाहते हैं बिल्कुल एक्तारफा कर रही है देखिए हम दू मिंट के लिए मानते हैं जो संतोस्रेणु यादो धाम काने के लिए बोले राजीव परताब को धाम काए ठीक है संतोस्रेणु को आप जेल डाली कोई दिक्कत नहीं है लेकिन उससे पहले आपको राजीव परताब रूडी क जेल में डालना चाहिए बिल्कुल अगर राजीव परताब रूडी को अफ जेल में डाल कर संतोस्रेणु यादो डालते हो सकता था- databool कर लेते चलिए संतोसरी निवादों भावना में बाकर कुछ बातों को गलत बोल दिए तो जेल चले गए इस चीज़ को माल लेते लेकिन आप राजीव परताप रुडी को नहीं डाले जो इंसान बोलता है सेल्फ डिफेंस के में गोली दिन रात चलती रहेगी चलती है और चलती रहे तो चलिये की नहीं इक एक बहन के हाथ के राखी प्थीदे की नहीं सोचिए राजीव परताब रुडी जी एक परिवारी तो संतोसरी नूँ श्री नो अपने ईद परिवार का मतलब समझे भागवान था बताहिये कि जड़ी चंदन आदो अनो spectrum Э Jazz Сंवाज को मार दिया जाता है और संतोसरी würden अपने stepping मिलने जाथ तो किया गलत है ढ़िए ठीक बाद था उनको रोका भी गे चलिये मानते हैं लेकिन राजिव परताप रोडी का कींई है सबसे बड़ा सवाल यहीं बनता है महुदाई बिहार पुलीस सावन पुलीस आप लोग से सबसे बड़ा सवाल यही है जिआ अप राजीव परताफ रूढी को के नहीं अभिन तक गिरवतार किया का आपको भाज्पाव वालों ने डबाव दिए रहा है बिहार पुलिस को क्या प्छासे अब थें बाव बाव को लुज़या रहे है है जिसे का करता होगा यह हम नहीं बता सकते हैं भी पुड़ा विहार जानता है पपु यादो को उजागर करने पे जेल में डाला गया अब सचाई बोलिएगा आप अब रहा दिखा रहे हैं नहीं हो सकता है जो दिन के बाद आपको भी जेल में डाल दिया जाएगा एक और सेर है और सेर को पीजड़ा में बोन किया जा सकता है कुटा सी यार को जानते हैं आप कहीं भी खड़ी लागा कर बन दीजिए तो कुटा वहां पर रह जाएगा लेकिन सेर को आपको पीजड़ा के अंदर बंद करना पड़ेगा क्योंकि सेर गरीब का मसिया था संतोस्रे न खटिहार का अत्याचार उसकी समय खूल गया है मोना ठाकूर एक एक बेर एक करकर सात्यादो का नर्सा गहार किये थे मोना ठाकूर का संतोस्रे निव्यादो जाकर अपने समाज के लिए अगर मन मान लेते हैं भावना में बहुकर इमोशनल होकर अगर एक बात असबत भी न आर्मांते